नमस्कार दोस्तों, अगर आप पीएफ के मेंबर हैं और पीएफ की पासबुक देखना चाहते हैं, जब आप वेबसाइट पे आते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का एरर मैसेज आ रहा है। We are expecting high load on our server, please try again after some time. तो इसका क्या मतलब है और आप इसे कैसे सॉल्व कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ। थोड़ा मेरे परिचय जान लीजिए, मेरा नाम सागर है और ये पीएफ का बेस्ट चैनल है। जो यहाँ आपको बताने जा रहा हूँ ये मैं डेली काम करता हूँ, इसलिए अपने प्रैक्टिकल अनुभव से बता रहा हूँ। देखिए, पीएफ की वेबसाइट ऐसा होता है कि एक सर्वर पे है, इस सर्वर के ऊपर क्या है कि वो टाइम टाइम पे चीज़ें बदलते रहते हैं, लेकिन जब से यहाँ पे एक ओटीपी वाला इशू आया है कि आपको ओटीपी डाल के लॉगिन करना है, तब से मैंने ये देखा है कि हमेशा लगभग रात के टाइम ही इस तरह का एरर मैसेज आता है। और ये एरर मैसेज ये कहता है कि अभी हमारे कंप्यूटर सिस्टम पे एक्स्ट्रा लोड आ चुका है। तो मेरे हिसाब से ये ऐसा हो रहा है कि इन्हें अपने सर्वर को अपडेट करना होता है और अपडेट करने के लिए ये एक रेगुलर एक्टिविटी बन गई है। रेगुलरली आपके पासबुक की वेबसाइट पे इसी तरह का एक कॉमन एरर आता है। ये रोज की घटना है, इसमें कोई भी नई बात नहीं है। आप इसके लिए बिल्कुल भी परेशान ना हो। मैंने ये देखा है कि जो मेंबर होम की वेबसाइट है वो सही तरीके से अभी चलती रहती है, लेकिन अक्सर पासबुक की वेबसाइट जो है वो अटकती है और पासबुक की वेबसाइट पे लॉगिन हम नहीं कर पाते हैं। देखिए, मेंबर होम की वेबसाइट सही चल रही है ना। अगर मैं पासबुक की वेबसाइट खोल रहा हूँ तो यहाँ पे ये इस तरह का एरर मैसेज आ रहा है। अब क्या इसमें आपको कुछ करने की ज़रूरत है? ऐसा कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। ये मुश्किल से एक घंटे या आधे घंटे के अंदर ठीक हो जाता है। अभी टाइम हुआ है नौ बज के बीस मिनट, चार तारीख हुई है और ये मैं रेगुलर देखता आ रहा हूँ एक महीने से डेढ़ महीने से। तो आप बिल्कुल परेशान ना हो। आपका बैलेंस अगर आपको देखना हो तो आप उमंग ऐप से ट्राई कर सकते हैं, लेकिन मेरा मानना है उमंग ऐप से भी इसी तरह का आपको कुछ मैसेज आएगा। अच्छा होगा आप एक घंटे बाद ट्राई कीजिए, एक घंटे बाद आपको ये चीज़ देखने को मिल जाएगी। ये थी एक छोटी सी जानकारी। अगर आप पीएफ से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन से अपडेट रहना चाहते हो तो आप फ्री में जो व्हाट्सएप ग्रुप है उसको ज्वाइन कर सकते हैं। ये पीएफ का बेस्ट चैनल है, तो आपको जो भी पीएफ से रिलेटेड प्रॉब्लम हो इस चैनल पे सर्च कीजिए, आपको उस टॉपिक पे वीडियो मिलेगी। साथ में ही अगर आपको पर्सनल कंसल्ट करना है तो मैं यहाँ पे कंसल्टेशन प्रोवाइड करता हूँ। साथ में ही पीएफ का अगर फॉर्म फाइलिंग करना है, फॉर्म फाइलिंग भी करता हूँ। अगर कोई ऐसा काम है जहाँ आपके कंपनी की या जहाँ पीएफ ऑफिस का रोल है, वहाँ मैं सिर्फ आपको गाइडेंस कर सकता हूँ। आपको वो काम खुद से उस प्रोसेस को फॉलो करना पड़ेगा, लेकिन क्या रास्ता है वो मैं आपको बता ज़रूर सकता हूँ। फीस लेके बताऊंगा पर्सनल जो है कंसल्ट करने में, क्योंकि मेरा टाइम लगता है और ये मेरा प्रोफेशन है, इसके लिए एक फ़ीस चार्ज की जाती है। लेकिन फ़ीस देने से आपको ये होगा कि जो काम आपका पहले पंद्रह दिन, एक महीना, दो महीना में होता, वहाँ वही काम आपका सही गाइडेंस मिलने से आपका दस दिन, पंद्रह दिन, एक महीने के अंदर भी हो सकता है। मैं अपने पार्ट पे आपको सही रास्ता दिखा सकता हूँ, लेकिन जो काम कंपनी से होना है वो कंपनी ही करेगी, जो काम पीएफ ऑफिस से होना है वो पीएफ ऑफिस ही करेगा। इन दो चीज़ों से आपको खुद से ही डील करना होता है। आशा करूंगा आप इस चीज़ों को समझेंगे। साथ में अगर आपको पीएफ ईएसआई कंसल्टेंट बनना हो, जीएसटी इनकम टैक्स का सीखना हो, तो आप मेरे साथ कोर्स ज्वाइन करके सीख सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।